कहानी के पिछले अंक में हमने देखा कि सांप बेबी को निगल जाता है। उसके बाद क्या हुआ, आइए देखते हैं। सांप ने बेबी को निगल लिया, ये देख शंकर डर जाता है। अनीता भी व्यथित हो जाती है। वो सांप वहां से गायब हो जाता है। सबको इस बात से सदमा पहुंचता है। अनीता रोते हुए, ढूंढिए ना बेबी को, कहाँ चली गई, यूं शंकर से कहती है। क्या करे उन्हें कुछ समझ नहीं आता। वो काफी परेशान हो जाते हैं। तभी एक स्वामी जी उन्हें दिखाई देते हैं। शंकर दौड़कर उनके पास जाता है। स्वामी जी, आप ही का आसरा है, हमारी मदद कीजिए, शंकर कहता है। तब स्वामी जी, शांत हो जाओ, क्या हुआ मुझे विस्तार से बताओ, यूं कहते हैं। तब शंकर, हम मंदिर से घर जा रहे थे, तभी रास्ते में एक बड़ा सांप पीछे से आया, मेरी बेटी बेबी को निगल गया और फिर गायब हो गया, यूं रोते हुए कहता है। अनीता भी रोते रोते, स्वामी जी कोई तो रास्ता बताइए, कहाँ होगी मेरी बेटी, वो सांप उसे कहाँ ले गया होगा? आप चिंता मत कीजिए, मैं अपनी दिव्य दृष्टि से पता करता हूँ। स्वामी जी अपनी दिव्य दृष्टि से देखते हैं, फिर उनसे, देखो, जब तुम्हारी पत्नी गर्भवती थी तब तुमने एक सांप को मारा था। उस सांप ने ही श्राप दिया है तुम्हें। तब से वो मौके की तलाश में था, अब उसे मौका मिल गया और उसने तुम्हारी बेटी को निगल लिया। ये सुनकर शंकर व्यथित होकर, तो क्या इसका कोई उपाय नहीं है, यूं पूछता है। तब स्वामी जी, तुम दोनों पति पत्नी पूरब की दिशा में जाओ, वहां सांप होगा, उस सांप से माफी मांगो, किसी भी तरह उसे अपने घर ले आओ और फिर रोज उसकी पूजा करना। अगर वो प्रसन्न हो जाए तो तुम्हारी बेटी वापस मिल सकती है शायद। वो दोनों स्वामी जी को धन्यवाद देते हैं। फिर अनीता अपनी छोटी बेटी को मां के पास छोड़ देती है। शंकर और अनीता पूरब की दिशा में जाने लगते हैं। रास्ते में उन्हें एक बाम्बी दिखाई देती है। उन्हें स्वामी जी की बात याद आती है। वो सोचते हैं सांप उसी में होगा। दोनों उसे प्रणाम करते हैं। हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, मेहरबानी करके हम पर गुस्सा न करो, हमारे घर चलो, शंकर कहता है। पर कोई आवाज नहीं आती। तब अनीता, मैं जानती हूँ हर माँ के लिए अपना बच्चा कितना मूल्यवान होता है। माँ अपना बच्चा खो नहीं सकती और ना ही किसी और के साथ ऐसा होने देगी। तुम भी तो एक माँ हो, मेरी भावनाओं को समझो। अनीता रो रही थी, फिर भी बाम्बी से कोई आवाज नहीं आती। दोनों रो रो कर विनती कर रहे थे, फिर भी सांप बाहर नहीं आता। चाहो तो हमारी जान ले लो, पर हमारी बच्ची को कुछ मत करना। वो गिड़गिड़ा रहे थे। अब कुछ नहीं हो सकता यूं सोच वो दोनों पास के ही कुएं में कूद जाते हैं। पर ये क्या, वो फिर से पानी से बाहर आ जाते हैं। उन्हें कुछ समझ नहीं आता। फिर अचानक दोनों गायब हो जाते हैं। दोनों अपने घर में प्रकट होते हैं। वहां वो सांप था। अनीता कहती है, हम पर दया दिखाने के लिए शुक्रिया। फिर शंकर और अनीता उसकी पूजा करते हैं। यूं ही कुछ दिन बीत जाते हैं। अनीता शंकर रोज उस सांप की पूजा करते थे। उस रात भी वो दोनों सांप की पूजा करके सो जाते हैं। अगले दिन सुबह नींद खुलते ही वो देखते हैं सांप के सिर की जगह उनकी बेटी बेबी का सिर था। ये देख वो दोनों हैरान रह जाते हैं। बेबी बेटा बात करो, बात करो हमसे, यूं कहते हैं। तब बेबी, माँ मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरा शरीर किसी ने जकड़ लिया है माँ। आ, आ। वो रो रही थी। दोनों बच्ची की तकलीफ देख व्यथित हो जाते हैं। वो सांप से प्रार्थना करते हैं कि बच्ची की तकलीफ दूर करो। कुछ देर बाद अनीता की माँ उनकी छोटी बेटी को लेकर वहां आती है। बच्ची रो रही थी। वो कहती है, अनीता ये दो दिन से रो रही है, मेरी कुछ समझ नहीं आया, इसीलिए उसे लेकर यहाँ चली आई। अनीता उसे लेकर दूध पिलाने की कोशिश करती है, पर दूध न आने पर वो शंकर को ये बात बताती है। वो दोनों स्वामी जी के पास जाते हैं। बेबी का सिर सांप के शरीर पर कैसे आया, छोटी बच्ची दूध ना मिलने पर क्यों रो रही है, ये सारी बातें वो स्वामी जी को बताते हैं। उस पर स्वामी जी, देखो तुमने जब सांप मारा था ना, तब उसके पेट में बच्चे थे। वो इस बात से बहुत खुश थी, पर मौत की वजह से उसे वो खुशी नहीं मिल पाई। अब वो इस बात का बदला ले रहा है। ये सुनकर वो परेशान हो जाते हैं। स्वामी जी, बदला लेना है तो हमसे ले, बच्ची को तकलीफ क्यों? तब स्वामी जी, क्योंकि बच्चों को तकलीफ होने पर हमें बहुत दुख होता है, हम परेशान हो जाते हैं। अभी तुम दोनों उसका अनुभव कर रहे हो ना, इसीलिए ये सब हो रहा है।
पर यह जल्द ही ठीक हो जाएगा, परेशान मत हो। यूं धीरज बंधाकर उन्हें वो घर भेज देते हैं। वो दोनों घर जा रहे थे, तभी रास्ते में उन्हें अनीता की मां मिलती है। वो बहुत परेशान थी। अनीता उसे देख, माँ क्या हुआ, तुम परेशान क्यों हो? यूं पूछती है। बेटा, एक डायन आकर सांप को ले गई। मैंने उसे रोका तो उसने मुझे बंदी बना दिया अपनी मंत्र शक्ति से। थोड़ी देर बाद मैं अपने आप रिहा हो गई और तुम्हारे पास चली आई। ये सुनकर अनीता व्यथित होकर, हे भगवान, ये कैसी परीक्षा है हमारी, एक के बाद एक चुनौतियां, हम करें तो क्या करें? यूं कहकर रोने लगती है। पीछे से स्वामी जी की आवाज आती है, वो डायन जंगल में गुफा में रहती है। शंकर, तुम वहां जाकर अपनी बेटी को छुड़ा लाओ। स्वामी जी कहते हैं। शंकर भी दौड़कर जंगल वाली गुफा की तरफ जाता है। वहां वो डायन सांप को मारने ही वाली थी। उतने में शंकर वहां पहुंचता है। उसके हाथ से वो बड़ा छुरा खींच लेता है।
रे, कौन हो तुम? यहाँ कैसे आए? मेरी पूजा में बाधा डाली है तुमने, अब तुम नहीं बचोगे।
वो डायन शंकर को मारने जा रही थी। तब शंकर, मेरी बेटी को मारने का हक तुम्हें किसने दिया?
<laughs> कोई क्यों देगा? मैंने ही उसे मारने का सोचा। ये सांप मरकर जीवित हो गया है, अब उसकी आत्मा ही है, उसने तुम्हारी बेटी की शरीर में प्रवेश किया है। ऐसी अद्भुत शक्ति किसे होती है? इसीलिए इस सांप को मारकर वो शक्ति मैं प्राप्त करना चाहती हूँ, पर तूने मेरी इस इच्छा पर पानी फेर दिया।
यूं कहकर वो डायन गुस्से से शंकर को एक बोतल में बंदी बना देती है। तभी वो सांप वहां से गायब हो जाता है। डायन
कहाँ गया ये सांप?
यूं कहकर उसे ढूंढने लगती है। उतने में वो बोतल भी वहां से गायब हो जाती है जिसमें शंकर था। वो देख डायन परेशान हैरान हो जाती है। तभी डायन के इर्द गिर्द ज्वालाएं प्रकट होती है। उस आग से वो गुफा जलकर राख हो जाती है। डायन भी उसमें झुलसकर मर जाती है। सांप और शंकर जिस बोतल में था वो बोतल स्वामी जी के सामने प्रकट होते हैं। स्वामी जी शंकर को बोतल से मुक्ति दिलाते हैं। वो समझ जाता है कि स्वामी जी ने ही डायन का अंत किया है और उन दोनों को सलामत वापस लाया है। शंकर अनीता स्वामी जी को धन्यवाद देते हैं। फिर वो सब घर चले जाते हैं।
कुछ दिन बीत जाते हैं। वो दोनों पति पत्नी सांप की पूजा निरंतर कर रहे थे। कुछ ही दिनों में बेबी का आधा शरीर दिखने लगता है। उन्हें तसल्ली होती है। वो पूजा करते रहते हैं, सांप की प्रार्थना करते रहते हैं। फिर और कुछ दिनों बाद बेबी बिल्कुल पहले जैसे बन जाती है। ये देख दोनों खुश हो जाते हैं। हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं, हे भगवान, तुम्हारी लीला अपार है, हमारी गलतियां माफ कर दो, हमें बख्श दो। फिर वो सब पुरानी बातें भूलकर नए सिरे से जिंदगी शुरू करते हैं। वो पूनम की रात थी। किरण और शांति ये पति पत्नी अपनी बेटी राधा के साथ आराम से सो रहे थे। इतने में एक बहुत बड़ी आवाज सुनाई दी। उन तीनों की नींद खुल गई। क्या हो रहा है उन्हें कुछ समझ नहीं आता। किरण अचानक से गायब हो जाता है। ये देख शांति और राधा डर जाते हैं। तब शांति, सुनिए राधा के बाबा, कहाँ है आप? गायब कैसे हो गए? यो परेशान होकर चिल्लाने लगती है। राधा भी, बाबा कहाँ है आप? यो कहकर रोने लगती है। वो दोनों किरण को ढूंढने बाहर चली जाती है। काफी देर तक वो दोनों यहाँ वहां घूमकर उसे ढूंढती है, पर वो कहीं नहीं मिलता। उतने में सुबह हो जाती है। वो दोनों नदी के किनारे पत्थर पर बैठ जोर जोर से रो रही थी। उतने में उन्हें एक आवाज सुनाई देती है, कौन हो तुम? यहाँ बैठ क्यों रो रही हो? कोई समस्या है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। यूं आवाज सुनाई देती है। दोनों माँ बेटी हड़बड़ा जाती है। तब राधा कहती है, माँ, ये नदी हमसे बात कर रही है, देखो पानी में वो चेहरा दिखाई दे रहा है। शांति अचरज से उस तरफ देख, क्या सचमुच आप हमारी मदद करेंगी? शांति रोते हुए पूछती है। तब वो नदी, जरूर मदद करूंगी, यूं कहती है। शांति उसे सारी बातें बताती है। वो बातें सुनकर नदी कहती है, मेरे पास जादुई शक्ति है, मैं अपनी शक्ति से तुम्हारी जरूर मदद करूंगी। तुम्हारा पति कहाँ है मैं जानती हूँ, मैं उसके पास तुम्हें पहुंचा दूंगी। यूं कहकर नदी एक नाव प्रकट करती है। उन दोनों को उसमें बैठने को कहती है। वो दोनों नाव में बैठ जाती है। नाव आगे चली जा रही थी। बहुत दूर जाने पर वहां नदी में एक बहुत बड़ा पेड़ दिखाई देता है। उस पेड़ के तने में एक बड़ा सा छेद था। नाव उस छेद में अंदर चली जा रही थी।
वहां जाकर नाव रुक जाती है। वो दोनों भी डर जाती है। शांति कहती है, हे जादुई नदी, ये नाव तो यहाँ रुक गई, हमें डर लग रहा है। फिर आवाज आती है, डरो मत, मैं हूं ना। और अपनी जादुई शक्ति से नदी नाव को आगे बढ़ाती है। थोड़ी और दूर जाने के बाद पानी में एक बवंडर सा तैयार हो जाता है। नाव उसमें गिर जाएगी ऐसा उन्हें डर लगने लगता है। वो दोनों जोर जोर से चिल्लाने लगती है। उतने में राधा पानी में गिर जाती है। माँ, माँ मुझे बचा लो, मुझे बचाओ माँ। यूं रोने लगती है। शांति भी रोते हुए, हे जादुई नदी, मेरी बेटी को बचा लो, वो उस बवंडर में फंस गई है, कुछ करो जादुई नदी। तब नदी की आवाज नहीं आती। शांति परेशान हो जाती है। वो फिर से चिल्लाती है, जादुई नदी, मैं तुम्हारे भरोसे यहाँ आई हूँ, मेरी बेटी को बचा लो, हे भगवान, मेरी बेटी की रक्षा करो। यूं कहकर वो रो रही थी। क्या करे इस उलझन में शांति पानी में कूद जाती है। वो अपनी बेटी को बचाने की कोशिश करने लगती है। वो उसके पास जाती है, उतने में सब कुछ शांत हो जाता है, बवंडर गायब हो जाता है। वो दोनों भी नाव में चली जाती है। तब जादुई नदी उनसे कहती है, मैं तुम लोगों की परीक्षा ले रही थी, कितनी भी मुश्किल क्यों ना आए, तुम लोग मुझ पे भरोसा करोगे तो ही मैं तुम्हारी मदद करूंगी, पर मुझ पर भरोसा रखना, वरना तुम्हें तकलीफ हो सकती है। राधा कहती है, जादुई नदी, तुम ये कहाँ ले जा रही हो, मेरे बाबा कहाँ है? तब नदी से आवाज आती है, तुम्हारे बाबा कहाँ हैं मैं जानती हूँ, पर उन्हें कौन और क्यों ले गया है ये मैं नहीं जानती। तुम लोग वहां पहुंचने पर सब जान जाओगे। रास्ते में बहुत सारे चढ़ाव उतार, बहुत सारी मुसीबतें आएंगी, सावधानी से जाना, मुझ पर भरोसा रखना, नदी कहती है। फिर वो नाव आगे जाने लगती है। नाव आगे जा रही थी, उतने में नदी से एक बड़ी मगरमच्छ बाहर आ जाती है। वो देख दोनों डर जाती है। जादुई नदी, हमारी रक्षा करो, यूं कहकर नदी से प्रार्थना करती है। उतने में वो मगरमच्छ शांति को लेकर अंदर जाने लगती है। राधा रोने लगती है, माँ, माँ, माँ! यूं चिल्लाकर वो नदी से, हे जादुई नदी, मेरी माँ की रक्षा करो। तुम पर भरोसा रखने को कह रही हो ना, मेरी माँ को बचा लो। वो यूं प्रार्थना करती है। तब वो मगरमच्छ वापस लौटती है। शांति को फिर से नाव में छोड़कर वहां से गायब हो जाती है। राधा, माँ तुम वापस आ गई। हे जादुई नदी, ये कैसी परीक्षा है? ये सब कौन कर रहा है? क्यों कर रहा है? यूं पूछती है। मैंने कहा ना, तुम्हारे बाबा को जो लोग ले गए हैं ये उन्हीं का काम है। हमें तुम ही बाबा के पास ले चलो, इन कठिनाइयों से बचा लो। यूं वो नदी से प्रार्थना करती है। जादुई नदी से आवाज आती है, हाँ मैं भी वही करूंगी, तुम्हें सही सलामत तुम्हारे बाबा के पास पहुंचा दूंगी। ये सुनकर वो दोनों खुश हो जाती है। नदी में नाव फिर से आके जाने लगती है। वो काफी दूर जाने के बाद उन्हें एक बड़ी गुफा दिखाई देती है। नाव वहीं पर रुक जाती है। शांति कहती है, हे जादुई नदी, नाव तो यहाँ रुक गई है, क्या हम गुफा में अंदर चले जाएं? नदी कहती है, हाँ जाओ, पर सावधानी से जाना। कोई जरूरत हो तो बताओ, मैं मदद करूंगी। अंदर तुम्हारा पति है। ये सुनकर शांति खुश हो जाती है। राधा को लेकर वो गुफा के अंदर चली जाती है। गुफा में अंधेरा था, बहुत डरावनी थी वो जगह। वो दोनों भी किरण को ढूंढने लगती है। उन्हें एक जगह किरण का शव दिखाई देता है। शांति उसे देख, हाय राम, ये क्या हो गया? हे भगवान, मेरे पति को मुझसे क्यों छीन लिया? अब मैं क्या करूं? मेरे पति को मुझे लौटा दो भगवान, उन्हें जीवित कर दो। शांति दुखी होकर रोए जा रही थी। राधा भी, बाबा उठिए ना बाबा, हम आपको ढूंढते ढूंढते आए हैं। आ। तभी एक मांत्रिक वहां आता है। उसे देख वो दोनों डर जाती है। राधा नदी से प्रार्थना करती है, जादुई नदी हमारी मदद करो। यूं चिल्लाती है। कौन हो तुम? यहां तक कैसे आई? मांत्रिक पूछता है। मेरे पति को यहां क्यों लेकर आए हो, बताओ। तब वो मांत्रिक, तुम्हारे पति के पास एक अद्भुत शक्ति है, वो मेरे सिवाय कोई नहीं जानता। उसकी आत्मा को एक साल में अपने शरीर में बंदी बनाए रखूंगा, फिर उसे अपने शरीर में विलीन करने पर मुझे कई सारी मूल्यवान शक्तियां प्राप्त होंगी। इसीलिए तुम्हारे पति को यहां ले आया हूं। उसकी आत्मा को ये देखो मैंने बंदी बना लिया है।
वो उन्हें दिखाता है। एक शीशी में उसने किरण की आत्मा को बंदी बनाया था। शांति रोते हुए, आप ये बहुत गलत कर रहे हैं, मेहरबानी कीजिए, उनकी आत्मा वापस उनके शरीर में भेज दीजिए। वो मांत्रिक से गिड़गिड़ा कर कहती है, सीधी तरह यहां से चली जाओ, वरना तुम दोनों के प्राण भी ले लूंगा। मांत्रिक उन्हें डरा धमका रहा था। क्या करे उनकी कुछ समझ में नहीं आता। राधा मन ही मन, हे जादुई नदी, हमारी रक्षा करो, मेरे बाबा को बचा लो, यूं प्रार्थना करती है। उतने में मांत्रिक ने बंदी बनाकर रखी आत्मा भरी बोतल नीचे गिरकर टूट जाती है। वो आत्मा फिर से किरण के शरीर में प्रवेश करती है। वो जीवित हो जाता है। ये देख मांत्रिक गुस्से से, ये कैसे हो गया? तुम यहां से बच के नहीं जा सकते, यूं कहकर वो उनकी तरफ आने लगा था। तभी वहां पानी का तेज बहाव आता है। उस बहाव में वो सारे डूबने लगते हैं। मांत्रिक उनसे दूर चला जाता है। वहां अचानक पानी का बवंडर तैयार हो जाता है। मांत्रिक उसमें फंस जाता है। बचाओ, मेरी शक्तियां काम नहीं कर रही, कोई तो मुझे बचाओ, वो यूं चिल्लाने लगता है। तो दूसरी ओर किरण, शांति और राधा तीनों सही सलामत नाव में बैठ जाते हैं। उनकी आंखों के सामने ही वो मांत्रिक उस बवंडर में डूबकर मर जाता है। वो तीनों सुरक्षित थे। शांति जादुई नदी से, हे जादुई नदी, हमें यहां तक लाने के लिए, मेरे पति के प्राण बचाने के लिए शुक्रिया। हमें उस मांत्रिक के चंगुल से बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। यूं जादुई नदी को वो धन्यवाद देती है। उस पर जादुई नदी भी, चिंता मत करो, ये नाव तुम लोगों को सही सलामत तुम्हारे गांव पहुंचा देगी, यूं कहती है। वो तीनों खुशी से नदी को नमस्कार करते हैं। फिर वो नाव उन्हें उनके गांव में नदी के किनारे पहुंचा देती है। वहां से वो तीनों अपने घर लौट जाते हैं। इतनी बड़ी मुश्किल से जीवित वापस लौटने के लिए वो नदी को धन्यवाद देते हैं और खुशी-खुशी अपना जीवन व्यतीत करते हैं।